नमस्ते, स्वागत है आपका होम Gardening एंड Creativity में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दो खूबसूरत से Diy जो बनेंगे हमारे पूरी तरह waste material से और जो अभी ट्रेंड में भी है। तो देखिए, शायद मोस्टली लोगों को पता चल गया होगा क्या बनने वाला है, कौन सा टॉपिक आजकल ट्रेंड में है। तो देखिए, ये है एक टूटी हुई उर्ली, यहाँ से क्रैक आ गया है इसमें। पहले मैं पानी भर के इसमें कुछ प्लांट डालती थी, अब ये टूट चुकी है। तो आज मैं इसी में कुछ बनाने वाली हूँ। दो Diy आज आपको देखने को मिलेंगे। एक बनाऊंगी इस टूटी हुई उर्ली में और दूसरा बनाऊंगी मैं एक पुराने टायर में। जो आज पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलते हैं हमारे पहले Diy की तरफ। तो देखिए, ये मैंने एक टायर लिया जिसमें मिट्टी भर दी है और ये उर्ली है, इसके नीचे से मैंने कुछ टूटे हुए गमलों के टुकड़े लगा दिए हैं। अब मैं इसमें सॉइल मैंने जो मिक्स करके रखी है, इसमें नीम खली भी है, गोबर की खाद भी है, तो इसमें मैं डाल लेती हूँ। इस मिट्टी में हमें रेत की मात्रा ज़्यादा रखनी है। ऐसी मिट्टी लेनी है आपको जो आप सेकुलेंट के लिए बनाते हैं, यानी जिसमें पानी रुके ना। ये है जेड प्लांट, इसके मैंने ये पिकॉक बनाए हैं। आजकल इनकी ग्रोथ अच्छी नहीं चल रही है, मैं इनकी ट्रिमिंग कर देती हूँ। तो देखिए, छोटे-छोटे पीस हमने इससे ले लेने हैं, इस तरह से कट करना है। आपको दिखाती हूँ, इस तरह के काफ़ी सारे पीस हमें चाहिए और हमारे प्लांट की प्रूनिंग भी हो जाएगी और इनकी कटिंग से हमारे Diy भी बन जाएंगे। इस तरह से मैंने काफ़ी सारी कटिंग ले ली है, छोटी-छोटी। बहुत सारी कटिंग हमें चाहिए क्योंकि हमने बनाने हैं दो Diy। आपके पास अगर जेड नहीं है आप तो आप कोई भी ऐसा प्लांट ले सकते हैं जिससे हेज बनती है, यानी बॉर्डर बनाया जाता है। तो देखिए, पॉट में मिट्टी भरने के बाद कटिंग ले ली। उसके बाद हमने एक किसी भी पेंसिल से या किसी चीज़ से भी हमने यहाँ पे एक श्री राम लिखना है। श्री राम को हम जेड की कटिंग से कवर करेंगे। देखिए, ये पहले मैं लिख लेती हूँ इस तरह से, उसके ऊपर से कटिंग लगाऊंगी तो काफ़ी सुंदर हमारी ट्रे बन जाएगी। और मैंने बोला ट्रेंड में भी है, तो श्री राम, श्री राम जी के मंदिर का उद्घाटन जो होने वाला है उस, इसीलिए मैंने भी सोचा मैं भी अपने गार्डन के लिए एक खूबसूरत सी ट्रे बनाती हूँ श्री राम जी के नाम से। बनने में काफ़ी टाइम लगेगा क्योंकि छोटी-छोटी कटिंग हैं जिन्हें हमने एक क्यूब में लगाना है। इतनी छोटी कटिंग मैंने ली है जो हाथ में भी ठीक से नहीं आ रही है। श्री राम जी जो हमारे गार्डन में आने वाले हैं, इतना आसान भी नहीं है भगवान जी को अपने पास लाना, इसीलिए कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी हमें।
देखिए ऐसी छोटी छोटी कटिंग लेके इसी तरह से हमने लगानी। इसी तरह से अगर मैं पूरा दिखाऊंगी बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। जल्दी जल्दी मैं थोड़ा थोड़ा पार्ट आपको दिखा देती हूँ, काफ़ी टाइम इसमें लग रहा है बनने में। तो देखिए इसी तरह से जैसे श्री लिखा जाता है पहले आप लिख लीजिए, उसके ऊपर से आप इस तरह से छोटी छोटी कटिंग से उसे कवर करते जाइए। तो मैं ये लिख रही हूँ श्री, उसके बाद नीचे से लिखूँगी राम। और जब ये ट्रे पूरी हो जाती हैं धीरे धीरे हम इसकी प्रूनिंग करते रहेंगे तो बहुत अच्छा सा पीस हमारे गार्डन के लिए ये बनेगा। आप एंट्री में भी इसे लगा सकते हैं। देखिए थोड़ा बहुत श्री हमें नज़र आ रहा है अभी, क्योंकि जैसे जैसे हम प्रूनिंग करते जाते हैं प्लांट की तभी पूरा शेप आता है। अभी इतने अच्छे से ये दिखाई नहीं देगा। श्री में थोड़ा सा काम अब बच गया है, ये तीन चार महीने के बाद बन जाएगा तो काफ़ी सुंदर पीस ये हमारा लगेगा। देखिए श्री नज़र आ रहा है हमें अच्छे से। जो भी कटिंग थोड़ी लंबी है उसे ट्रिम कर दीजिए ऊपर से। अब यहाँ पे लिखना है हमने राम, यानी श्री राम लिखना है इस ट्रे पे, और उसे आप किसी भी तरह के स्टोन से सजा सकते हैं। मेरे पास थोड़े बहुत ही स्टोन अभी हैं वाइट कलर के, मैं उसी से उन्हीं को मैं इसमें लगाऊंगी। पहले राम लिख लीजिए, उसके ऊपर से छोटी छोटी कटिंग से राम को ही हमने छोटी छोटी कटिंग से फिल करना है। राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, उसी के उपलक्ष्य में मैं अपने गार्डन के लिए बना रही हूँ ये ये खूबसूरत से tray गार्डन, जो हमेशा ही हमारे गार्डन की शोभा बढ़ाते रहेंगे। एक बार बनाने तक की देर है, ये सालों साल हमारे गार्डन में इसी तरह से फिर बने रहते हैं, क्योंकि सेकुलेंट पौधे जल्दी मरते नहीं हैं, बहुत कम केयर में ही ये इजीली चलते हैं। जेड प्लांट काफ़ी लकी भी माना जाता है घर में लगाने के लिए। हो गया है, अभी आपको नज़र नहीं आएगा, थोड़ा सा दूर जाके दिखाती हूँ आपको। तो देखिए श्री राम हमारा पूरा हो गया है। जब ये बन जाएगा तो बहुत अच्छे से दिखाई देगा दूर से भी। अभी तो ये इतने अच्छे से नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि इसमें स्पेस कम है इस ट्रे में। छोटा सा पॉट था, बहुत बड़ा पॉट ये नहीं है।
तो।
देखिए कुछ इस तरह से ये बन गया है। अब मैं इसमें थोड़े से वाइट चिप्स डाल देती हूँ मार्बल के। जहाँ जहाँ खाली स्पेस है उनमें मैं डाल देती हूँ ताकि श्री राम ठीक से उभर के आए। कुछ दिनों बाद ही ये ट्रे हमारी बहुत खूबसूरत दिखेगी। जैसे जैसे हम ट्रिम करते जाएंगे पौधों को तो ये अच्छे से उभर के आएगा। पूरे में लगा लेते हैं स्टोन चिप्स। आप किसी भी तरह के पत्थर लगा सकते हैं या फिर आप कलरफुल सैंड आती है उसे लगा सकते हैं। मैंने पूरे में ये भर लिए हैं चिप्स। पानी से स्प्रे करना है इस तरह से, मग्गे से या किसी पाइप से पानी नहीं डालना है आपने, अदरवाइज इसमें मिट्टी आ जाएगी ऊपर से।
तो देखिए ये श्री हो गया हमारा इस तरह से, और ये है राम। तो मैं लिखना जय श्री राम चाह रही थी, पर ये ट्रे छोटी है इसीलिए श्री राम ही लिख दिया है। आशा करती हूँ आप लोगों को ये पसंद आया होगा। इस तरह से बना के आप रखेंगे अपने गार्डन में तो एंट्री पर रख दीजिए कहीं पर भी। अगर आपके एंट्री वे पे धूप है आप वहाँ पे इसे सजा सकते हैं। देखिए श्री राम कितना अच्छा लग रहा है। जैसे जैसे ये ग्रोथ करेगा आपको मैं इसका व्यू दिखाती रहूँ। मेरे चैनल में हमेशा ही गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो आती हैं। इसी तरह के आइडियाज़ मैं आपको देती रहती हूँ। अपने गार्डन में भी ट्राई करती हूँ और, और साथ में आपके साथ भी शेयर करती हूँ। अब चलते हैं अपने दूसरे DIY की तरफ। ये है एक टायर जिसमें मैंने मिट्टी भर ली है। तो देखिए मिट्टी पहले भर दी। ये एक पेंट की बकेट का ढक्कन है, उसे नीचे से लगा लिया है पहले मैंने, फिर उसमें एक होल कर दिया। देखिए यहाँ पे होल कर दिया है और नीचे से लगा के कुछ टूटे हुए गमले के टुकड़े उसमें बिछा दिए हैं। ऊपर से हमने मिट्टी भर दी है। मैं, मैं ओम बना रही हूँ, वो भी जेड की कटिंग से। जेड सबसे अच्छा प्लांट है बोनसाई बनाने के लिए, या फिर कहीं पर भी आप किसी भी पौधे को शेप देना चाहते हैं, जेड से अच्छा प्लांट कोई नहीं है। तो देखिए ये मैंने ओम लिख दिया है यहाँ पे। इसको अब हम छोटी-छोटी जेड की कटिंग से फिल कर लेंगे। ये मैंने कटिंग ले ली है जेड प्लांट की छोटी-छोटी। तो इन्हें इस तरह से नीचे से लीव हटानी है हमें, तीन चार लीव नीचे से हटा दीजिए। उसके बाद एक एक करके लगाते जाइए लाइन पे। अब मैं इसी तरह से सारी कटिंग लगा लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मेरी पूरी कटिंग लग चुकी है। इस तरह से मैंने लिख दिया है ओम। मेरे पास टायर बच ही था घर पे, तो टायर में लिखा है। मैं एक ट्रे लाऊंगी, उसमें इसे बनाऊंगी, काफ़ी खूबसूरत लगेगा। एक खूब सुंदर सी ट्रे लेके हम इसमें पानी दे देते हैं स्प्रे बॉटल की सहायता से। स्प्रे बॉटल से ही हमेशा पानी देना है जब भी हमारी मिट्टी सूखी नज़र आए। तो देखिए ये पॉट हमारा बन चुका है, ये श्री राम वाला है। इसे नीचे से मैंने एक पाइप में रख दिया है। इधर हमारा ओम बन गया है। इसमें मैंने कुछ स्टोन चिप्स डाले हैं और इसमें डाल देती हूँ मैं ब्लू कलर की रेत, जो कलरफुल रेत आती है ब्राउन ब्लू, तो मैं ब्लू कलर की मेरे पास है तो मैं इसे ही लगा देती हूँ यहाँ पे। उसके बाद देखते हैं कैसा लुक इसका आता है। तो देखिए इसमें हमारे कोई पैसे भी खर्च नहीं हुए, पूरी तरह से कबाड़ से जुगाड़ वाला मेरा ये आइडिया है।
देखिए, फ्री में हमारे दो tray garden रेडी हो गए हैं हमारे गार्डन डेकोरेशन के लिए, जो परमानेंट हैं, काफ़ी साल तक यूँ ही ये हमारे गार्डन में बने रहेंगे। आशा करती हूँ आप लोगों को भी ये इतने ही अच्छे लगे। आज अगर आपको ये मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखिएगा। तो देखिए, इस तरह से पूरे ट्रे में मैंने ब्लू कलर की सैंड बिछा दी है और उससे इसकी खूबसूरती और भी निखर के आ रही है। मुझे तो ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। आशा करती हूँ आप लोगों को भी ये इतना ही खूबसूरत लग रहा होगा। तो देखिए, इधर श्री राम वाली ट्रे होगी और इधर है ये ब्लू कलर की ओम वाली। अब मैं इन दोनों ट्रे को धूप वाली जगह पे रख दूंगी। इसके बाद मैं इसे एक हफ्ते में पानी दूंगी, क्यों क्योंकि अभी कटिंग में कोई रूटिंग नहीं हो रही। जब कटिंग ग्रोथ करने लगेगी उसके बाद मैं इसे पानी दूंगी। तो देखिए, ये श्री राम वाली ट्रे हो गई हम और ये है हमारी ओम वाली ट्रे। इसको और ज़्यादा सजाने के लिए मैंने ये येलो कलर के दिए लगा दिए हैं। इन दियों को मैं 22 जनवरी को जलाऊंगी। अगर आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में। बाय बाय, जय श्री राम।